SRM University अम्रावती आंध्रप्रदेश इस यूनिवरसिटी की स्थापना 2017 में SRM Trust के द्वारा 200 एकर की लैंड एरिया में किया गया था, इसका Campus Model Infrastructure के तहट तयार किया गया है SRM APK BTEC वाले स्टुडेंट्स का पहला बैच असी साल पास आउट हुआ है, आगे उनके प्लेस्मेंट को भी देखेंगे तो चलिए आप डिटेल्ड अनालिसिस की ओर मूब करते हैं SRM University अमरावती से सबसे करीब रेलवे स्टेशन है विजेवाड़ा रेलवे स्टेशन जो लगभग 22 किलोमीटर दूर है और विजेवाड़ा एरपोर्ट सबसे सामने एरपोर्ट है जो लगभग 45 किलोमीटर की दूरी पर है आज के रिव्यू में हम लोग इस कॉलेज के अड्मिशन प्रोसेस, फी स्ट्रक्चर, प्लेस्मेंट्स, हॉस्टल और मैस, कुछ कैचिंग पॉइंट्स, के साथ ही कुछ और इंपॉर्टन्ट टॉपिक को डिसकस करेंगे आए देखते हैं, आप इस कॉलेज में किस तरह से एड्मिशन ले सकते हैं अंडेग्राजूएट कोर्सेस में आप दो तरह से एड्मिशन ले सकते हैं पहला SRMJE entrance के थरू जो इस कॉलेज का खुद का entrance टेस्ट होता है और दूसरा आप इस college में direct admission ले सकते है Feast Structure इस college के B.Tech के computer science वाले students की fees around 3 lakhs per annum और बाकी streams वालों की fees around 2.5 lakhs per annum है इसी तरह undergraduate course of 3 years वाले students की fees 1.5 lakhs per annum है Scholarship इस university में 4 तरह से scholarship provide कर आया जाता है पहला merit based scholarship, दूसरा students के economic condition के अनुसार तीसरा, सैट यह foreigner students के लिए है और चौथा SRMJE जो इस college का common entrance test है लास्ट में आप merit based scholarship की detail देख सकते है Hostel and Mass इस college के पास 3 boys hostel और 1 girls hostel मौजूद है जिसमें लगवक 1500 students के accommodation के लिए जगह है सभी rooms double seater, triple seater या four seater है इसमें आपको AC और non-AC के option के साथ adapt और common bathrooms के option मिलेंगे आपको hostels में laundry service मिल जाएगी और साथ ही साथ college के campus के अंदर एक super market है लास्ट में आप hostel के piece structure को screen पर conditions के साथ देख सकते है अब placement report की बारी पिलहाल इस college का NIRF report release नहीं हुआ है इसलिए हम लोग इस college के official website में दी गई information को consider करेंगे इस university के official website के अनुसार अब तक college का highest package 29.5 lakhs per annum और average package 6.35 lakhs per annum गई है इस college का internship percentage around 93.57% गई थी और अब तक इस college के campus को 75 से अधिक companyों ने widget किया है लास्ट में आप screen पर कुछ companyों की list देख सकते हैं जो इनके campus को internship के दोरान widget करने आये थे अब इस university के बारे में कुछ important बाते पहला, इस college का placement अब तक first year के हिसाब से सही है और बहुत सारे students को internship भी provide कराया गया है दूसरा, college की tuition और hostel दोनों की fees structure थोड़ा सा ज्यादा है जिससे आपको overall cost around 4 lakhs per annum से ज्यादा लग जाएंगे तीसरा, इस college का campus modern infrastructure के तहट तैयार किया गया है campus के अंदर आपको cafeteria, bank ATM, all-in-one store के साथ और बहुत सारी facility मिल जाएगी और कौन-कौन से college reviews को आप देखना चाहते हैं नीचे comment box में जरूर comment करें और हमारे channel को जरूर subscribe कर लीजिए झाल